अपनेघरवालोंपरखर्चकरने की फजीलत। रसूलुल्लाह ने फरमाया, एक वह दीनार जिसे तुमने अल्लाह के रास्ते में खर्च किया और एक वह दीनार जिसे तुमने किसी गुलाम के आज़ाद करने में खर्च किया और एक वह दीनार जो तुमने किसी गरीब को सदका किया और एक अल्लाह ने रोज़ी का वितरण अपने मर्जी से रखा है। कुछ लोगों को अधिक से अधिक दिया तो कुछ लोगों को कम से कम। हर युग में और हर समाज में मालदार और गरीब दोनों का वजूद रहा है। सवाल यह है कि आखिर अल्लाह ने अमीरी और गरीबी की। रसूल अल्लाह ने फरमाया, इंसान के कदम कयामत के दिन अल्लाह के सामने से उस वक्त तक नहीं हटेंगे जब तक उससे पांच चीज़ों के बारे में सवाल न कर लिया जाए। एक, उसकी उम्र के बारे में कि उसको कहाँ ख़त्म किया। दो, उसकी जवानी के बारे में। रसूल अल्लाह ने फरमाया, जो अल्लाह के रास्ते में कत्ल किया जाए या उसको मौत आ जाए तो वह सीधा जन्नत में जाता है। क्लोज्ड बुक मुस्तदरक हाकिम 2521 अन उमर। अब कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, जब तुम बात किया करो तो इंसाफ का ख्याल रखा करो, अगरचे वह शख्स तुम्हारा रिश्तेदार ही हो, और अल्लाह तआला से जो अहद करो उसको पूरा किया करो। अल्लाह तआला ने तुम्हें इसका ताकीदी हुक्म दिया है ताकि तुम याद। कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, ये बताए हुए अहकाम ही मेरा सीधा रास्ता है, तुम इसी पर चलो और दूसरे गलत रास्तों पर मत चलो, वरना वो रास्ते तुमको राह खुदा से हटा देंगे। अल्लाह तआला इस बात का तुमको ताकीद के साथ हुक्म देता है ताकि तुम टेढ़े। रसूलुल्लाह ने एक जमात को अल्लाह के रास्ते में रवाना करते हुए फरमाया, अल्लाह के नाम पर सफ़र शुरू करो और यह दुआ दी। तर्जमा, ए अल्लाह इनकी मदद फरमा। क्लोज्ड बुक तबरानी कबीर ग्यारह हजार तीन सौ नवासी। सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो। कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूत पकड़े रहो, यानी कुरान करीम के बताए हुए तरीके और रास्ते पर चलो और आपस में नाइत्तेफाकरी मत करो। अगर तुम नाइत्तेफाकरी की वजह से दिल कुरान शाम के पाँच बज के तीस मिनट चौबीस। तुम्हारे रब ने फैसला कर दिया है कि तुम लोग किसी की बंदगी न करो मगर सिर्फ उस यानी अल्लाह की, और अम्मी अब्बू के साथ अच्छे से अच्छा व्यवहार करो। अगर उनमें से कोई एक या दोनों तुम्हारे सामने बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो उन्हें गुस्सा या कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, जब कुरान पढ़ा जाए तो इसको पूरी तवज्जो और गौर से सुना करो और खामोश रहा करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। क्लोज्ड बुक सूरह अराफह दो सौ चार। रसूल अल्लाह ने फरमाया, जब आदमी अपने अहले खाना पर सवाब की नियत से खर्च करता है तो यह खर्च करना उसके हक में सदका है। क्लोज्ड बुक बुखारी पचपन। रसूल अल्लाह ने फरमाया, हर रोज़ जब अल्लाह के बंदे सुबह को उठते हैं, दो फरिश्ते नाजिल होते हैं, उनमें से एक कहता है, ए अल्लाह अच्छे कामों में खर्च करने वाले को मजीद अता फरमा, और दूसरा कहता है, अल्लाह।
माल को अच्छे कामों में खर्च करने। कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, बेशक जो लोग काफिर हो गए और दूसरों को भी अल्लाह के रास्ते से रोका और हिदायत ज़ाहिर होने के बाद अल्लाह के रसूल की मुखालफत की, तो यह लोग अल्लाह के दीन को ज़रा भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। और अल्लाह तआला रसूल अल्लाह ने फरमाया, जिसने अल्लाह के रास्ते में एक रोज़ा रखा तो अल्लाह तआला उसके और जहन्नम के दरमियान आसमान व ज़मीन के फासले के बराबर खंदक कायम कर देगा। क्लोज्ड बुक तिरमिज़ी 1624। कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, जो लोग अल्लाह तआला के रास्ते से भटकते हैं उनके लिए सख्त अज़ाब है, इसलिए कि वह हिसाब के दिन को भूले हुए हैं। क्लोज्ड बुक सूरह सात छब्बीस। कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, सुन लो, तुम ऐसे हो कि जब तुमको अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए बुलाया जाता है तो तुम में से बाज लोग बुखल करते हैं और जो कंजूसी करता है तो हकीकत में अपने ही लिए कंजूसी करता। कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, यह काफिर लोग एक दूसरे से कहते हैं कि इस कुरान को मत सुना करो और उसके दौरान शोर मचाया करो, उम्मीद है कि इस तरह तुम गालिब आ जाओगे। उन काफिरों को हम सख्त अजाब का मज़ा चखाएंगे और यकीनन हम उनको रसूलुल्लाह को जब अल्लाह ताला के हुक्म से हिजरत की इजाज़त मिली तो उसकी इत्तिला हजरत अबू बकर सिद्दीक र। आपको दे दी, और जब हिजरत का वक्त आया तो रात के वक्त घर से निकले और काबा पर अलविदाई नज़र डालकर फरमाया, तू मुझे तमाम दुनिया से। कुरान में अल्लाह तआला फरमाता है, ए ईमान वालो, जब तुम आपस में खुफिया बातें करो तो गुनाह और जुल्म व ज्यादती और रसूल की नाफरमानी की बातें न किया करो, बल्कि भलाई और परहेजगारी की बातें किया करो और अल्लाह से डरते रहो जिसके पास तुम सब जमा।